नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news. मैं हूं आपके साथ रितेश शर्मा। बिहार में सक्षमता परीक्षा उत्तीर्ण करीब छत्तीस हजार शिक्षकों की काउंसलिंग अधूरी रह गई है। जी हां, सक्षमता परीक्षा जिन्होंने दी थी और जो पास हो गए थे वो अपने पोस्टिंग को लेकर इंतजार कर रहे हैं। राज्यकर्मी का दर्जा उन्हें मिलेगा जब उनकी पोस्टिंग होगी, ऐसी बात सरकार की तरफ से कही गई थी और Transfer-Posting पॉलिसी जल्द लाने की बात भी कही गई थी। लेकिन कल जो है नीतीश कैबिनेट में इस पर मुहर नहीं लग पाई है, इस प्रस्ताव को ही ठुकरा दिया है nitishkumar की कैबिनेट ने। तो अब सवाल उठ रहा है कि आखिर कितना लंबित ये मामला जाएगा और कितने समय इसमें लगेंगे Transfer-Posting पॉलिसी आने में। शिक्षा मंत्री एक तरफ बयान देते हैं कि सब कुछ बन गया है, केवल इसको सॉफ्टवेयर बना करके जो है और शिक्षकों की पोस्टिंग करनी है, लेकिन यहाँ मामला कुछ और ही नजर आ रहा है। फिलहाल सक्षमता परीक्षा पास की ये समस्या है, लेकिन जो जिन्होंने सक्षमता परीक्षा उत्तीर्ण कर लिया है वैसे शिक्षक भी छत्तीस हजार की संख्या में शिक्षक हैं जिनकी काउंसलिंग अधूरी रह गई है। इनमें तीन हजार ऐसे हैं जो काउंसलिंग में उपस्थित ही नहीं हुए। वहीं शेष शिक्षकों की काउंसलिंग विभिन्न कारणों से अधूरी रह गई है। इन छूटे हुए छत्तीस हजार शिक्षकों को फिर से काउंसलिंग का मौका देना है। इसको लेकर शिक्षा विभाग और बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की बैठकें भी हो चुकी है, पर कोई निर्णय नहीं हो सका है। शिक्षा विभाग ने इसको लेकर बिहार विद्यालय परीक्षा समिति को पत्र लिखकर पूछा है कि जिन शिक्षकों के आधार नंबर, नाम अथवा प्रमाण पत्रों में त्रुटि हुई है उसमें सुधार कैसे किया जा सकता है। विभागीय पदाधिकारी इस संबंध में बताते हैं कि चूंकि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के पोर्टल पर ही शिक्षकों द्वारा सक्षमता परीक्षा के दौरान अपलोड आधार नंबर प्रमाण पत्रों से मिलान किया जाना है, मिलान नहीं होने की स्थिति में शिक्षकों की काउंसलिंग अधूरी रह गई है। ऐसे में समिति ही बताएगी कि आखिर किस माध्यम से उक्त त्रुटियों में सुधार हो सकता है। यही कारण है कि इस संबंध में समिति को पत्र भेजा गया है। विभाग का फैसला है कि काउंसलिंग पूरी होने के बाद ही शिक्षकों को नए सिरे से स्कूलों में पदस्थापित किया जाएगा। नए पदस्थापन के साथ ही इन सभी को सरकारी शिक्षक का दर्जा मिलेगा। वहीं दूसरी ओर इनसे पदस्थापन आदि को लेकर नई नियमावली बनाने की भी तैयारी चल रही है, पर उस मामले में भी अभी तक किसी नतीजे पर विभाग नहीं पहुंच सका है। विभाग ने इसको लेकर दो जुलाई को कमेटी भी बनाई थी, जिसकी रिपोर्ट नहीं आ सकी है। मालूम हो कि राज्य के सभी जिलों में सक्षमता परीक्षा उत्तीर्ण हुए शिक्षकों की काउंसलिंग प्रक्रिया एक अगस्त से तेरह सितंबर तक चली। सक्षमता परीक्षा उत्तीर्ण होने वाले शिक्षकों की संख्या एक लाख सतासी हजार है। इनमें करीब छत्तीस हजार की काउंसलिंग पूरी नहीं हो सकी है। शिक्षकों ने इसको लेकर विभाग में आवेदन भी दिए हैं कि प्रमाण पत्रों और आधार नंबर नाम में हुई त्रुटि में सुधार का मौका दिया जाए। तो ये भी एक बड़ा सवाल है कि बैठकें तो हो गई काउंसलिंग को लेकर, लेकिन अभी तक इन छूटे हुए छत्तीस हजार शिक्षकों की काउंसलिंग कब होगी, ये भी बड़ा सवाल है। और शिक्षा विभाग सक्षमता पास जितने भी शिक्षक हैं आखिर उसकी उसकी पोस्टिंग कब कराएगी, ये भी एक बड़ा सवाल है, क्योंकि Transfer-Posting पॉलिसी में देरी हो रही है, कब आएगा ये भी नहीं पता है। अभी त्योहारों का सीजन है, नीतीश कैबिनेट ने प्रस्ताव को ही ठुकरा दिया, उस पर मुहर भी नहीं लगने दी है, तो आखिर कब तक ये मामला चलेगा? क्या Transfer-Posting पॉलिसी आएगी भी या नहीं, ये भी एक बड़ा सवाल है। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही है। darsh news के साथ बने रहें और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें। धन्यवाद।